नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। भारत का पड़ोसी देश pakistan इस वक्त सबसे बुरे आर्थिक संकट से जूझ रहा है। pakistan में खाने के लाले पड़ चुके हैं। दो जून की रोटी के लिए वहां जमकर मारामारी हो रही है। pakistan में बदहाली के बीच भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi का बार-बार जिक्र हो रहा है। अब पहली बार pakistan के एक बड़े अखबार द एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने भारत के बढ़ते वैश्विक कद और प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व की दिल खोलकर तारीफ की है। दरअसल एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने कहा है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भारत को उस मुकाम तक पहुंचा दिया है जहां से देश ने अपनी प्रभुता और प्रभाव का एक विस्तृत जाल फैलाना शुरू कर दिया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में भारत ने विदेश नीति के मोर्चे पर अपना स्वयं का प्रभामंडल स्थापित कर लिया है। इस अखबार में जाने माने राजनीतिक, सुरक्षा और रक्षा विश्लेषक शहजाद चौधरी ने ये तमाम बातें लिखी हैं। उन्होंने लिखा है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में भारत की विदेश नीति का परचम लहरा रहा। इसका सकल घरेलू उत्पाद तीन ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक हो गया है। Modi ने ब्रांड India बनाने के लिए जो कुछ भी किया है वो उनसे पहले कोई नहीं कर सका। उन्होंने भारत की इस प्रगति को ऐतिहासिक करार दिया है। उन्होंने भारत को सभी निवेशकों यानी इन्वेस्टर्स के लिए एक पसंदीदा स्थान बताया है। साथ ही फिर दोहराया है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की अध्यक्षता में भारत ने विदेश नीति के मोर्चे पर खुद को पुख्ता रूप से स्थापित किया है। शहजाद चौधरी ने अपने कॉलम में ये भी लिखा है कि भारत कृषि उत्पादों का भी एक बड़ा उत्पादक है, जिसकी वैश्विक मंच पर भी आईटी उद्योग में तूती बोल रही। शहजाद चौधरी ने यह भी लिखा है कि कृषि में भारत के प्रति एकड़ पैदावार दुनिया में सबसे अच्छी है। इतना ही नहीं, 1.4 बिलियन से अधिक लोगों का देश होने के बावजूद वहां एक स्थिर, सुसंगत और एक फंक्शनल राजनीति काम कर रही है। आंकड़ों का हवाला देते हुए शहजाद चौधरी ने यह लिखा है कि भारत की शासन प्रणाली समय की कटौती पर खरी उतरी है और एक सुदृढ़ लोकतंत्र के लिए आवश्यक बुनियादी सिद्धांतों को समय के साथ लचीलापन देकर उसे और गहरी नींव दी गई है। यानी खुलकर pakistan के इस बड़े अखबार में जो शहजाद चौधरी की ओर से तमाम बातें लिखी गई हैं, उसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ की गई है, उनकी विदेश नीति की तारीफ की गई है कि किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अपनी एक अलग छाप छोड़ चुके हैं। उन्होंने लिखा है कि प्रधानमंत्री Modi ने भारत को ब्रांड बनाने के लिए कुछ ऐसा किया है जो उनसे पहले कोई नहीं कर सका। महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत जो महसूस करता है और जिस हद तक उसे जरूरत है वही करता है।
शहजाद चौधरी ने pakistan को अपनी भारत संबंधी नीति पर पुनर्विचार करने की भी सलाह दी है और कहा है कि भारत के पास 600 अरब डॉलर का विदेशी मुद्रा भंडार है, जबकि pakistan के पास मात्र 4.5 अरब डॉलर है। हालत यह है कि सऊदी अरब ने जहां भारत में 72 अरब डॉलर से ज्यादा का निवेश करने की घोषणा की है, तो pakistan में सिर्फ 7 अरब डॉलर निवेश का वादा किया है। यानी उन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि आखिर pakistan की क्या हालत है, फिर चाहे वो अंतर्राष्ट्रीय मंच पर हो या फिर जिस तरीके से आर्थिक संकट से pakistan जूझ रहा है, दुनिया के तमाम बड़े देशों का सहयोग pakistan को नहीं मिल रहा है, क्योंकि pakistan हमेशा से ही आतंकवाद के मुद्दे पर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर घिरता रहा है और भारत ने पुरजोर तरीके से इस मुद्दे को उठाया है। pakistan ने जब जब कश्मीर का राग अलापा है तो भारत ने मुंहतोड़ जवाब देते हुए आतंकवाद के मुद्दे पर pakistan की क्लास लगाई है और यही वजह है कि अमेरिका से लेकर रूस, फ्रांस और दुनिया के तमाम बड़े देश pakistan को जाहिर तौर पर आंख दिखाने का काम आतंकवाद के मुद्दे पर करते रहे हैं। एकमात्र चीन ऐसा देश है जो कहीं ना कहीं pakistan का साथ चीन ने दिया है, लेकिन जिस तरह से pakistan इस वक्त आर्थिक संकट से जूझ रहा है, दो जून की रोटी के लाले पड़ चुके हैं, खाने के लिए मारामारी जैसा माहौल वहां देखने को मिल रहा है, तो कुल मिलाकर pakistan की बदतर हालत के बीच ये pakistan का एक बड़ा अखबार और अखबार में जो रक्षा विश्लेषक हैं शहजाद चौधरी, उन्होंने ये कॉलम लिखा है जिसमें खुलकर प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ की है। आपको बता दें, शहजाद चौधरी ने यह भी लिखा है कि यूक्रेन युद्ध के बीच दो सैन्य महाशक्तियां यानी अमेरिका और रूस भारत के साथ खड़ी हैं। दोनों विरोधी महाशक्तियां दावा कर रही हैं कि भारत उसका सहयोगी है। रूस पर अमेरिका ने प्रतिबंध लगा रखा है और भारत को छोड़ कोई भी उसके साथ स्वतंत्र रूप से कारोबार नहीं कर सकता। रूस से भारत तेल खरीद रहा है और उसका निर्यात भी कर रहा है। इससे पहले आपको बता दें, नवंबर में pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने भी भारत की विदेश नीति की सराहना की थी और pakistan की मौजूदा सरकार की क्लास लगाते हुए ये कहा कि इसे स्वतंत्र और निज केंद्रित जो है ये भारत की नीति है। आपको ये बता दें कि जिस तरीके से pakistan लगातार कश्मीर के मुद्दे पर भारत का राग अलापता है, लेकिन वहीं भारत जिस तरह से अपनी विदेश नीति पर काम कर रहा है, अगर बात रूस और यूक्रेन युद्ध की की जाए तो उस वक्त जिस तरह से अमेरिका ने रूस पर तमाम प्रतिबंध लगाए और कहीं ना कहीं भारत को भी धमकी दी गई थी कि वो रूस से अपना जो संबंध है वो खत्म करे, रूस के साथ व्यापार जो भारत कर रहा है वो खत्म किया जाए। लेकिन उस वक्त जिस तरह से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहीं ना कहीं जो नेतृत्व किया है, जिस तरीके से इस पूरी सिचुएशन को हैंडल किया है, वो अपने आप में काबिल तारीफ है। और यही वजह है कि आज भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi दुनिया के तमाम बड़े देशों के जो प्रतिनिधि हैं, कहीं ना कहीं उसके साथ हाथ मिलाते नजर आते हैं। चाहे फिर कोई भी अंतर्राष्ट्रीय मंच हो, वहां खुलकर प्रधानमंत्री की तारीफ दुनिया के तमाम बड़े देश करते हैं। और आपको ये बता दें कि pakistan जिस तरह से आर्थिक संकट से जूझ रहा है, जिस तरह से वहां खाने के लिए भी मारामारी हो रही है, जाहिर तौर पर इन सब के बीच बार-बार भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi का जिक्र हो रहा है। जिक्र ये भी हो रहा है कि दरअसल भारत और pakistan दोनों ही देश एक साथ आजाद हुए थे, लेकिन आज की तारीख में अगर बात की जाए तो pakistan जिस बदतर हालत से गुजर रहा है, उसको लेकर जाहिर तौर पर बार-बार प्रधानमंत्री Narendra Modi और उनके नेतृत्व का जिक्र हो रहा है। pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने भारत की विदेश नीति की हाल ही में सराहना करते हुए इसे स्वतंत्र और निज केंद्रित बताया था। इमरान खान ने यह कहा कि हालांकि pakistan को भी भारत के साथ ही आजादी मिली, लेकिन उनकी विदेश नीति स्वतंत्र बनी हुई है। भारत अमेरिका के विरोध के बावजूद रूस से तेल खरीदने के अपने फैसले पर कायम है। तो pakistan की shehbaz sharif सरकार को आड़े हाथों लेते हुए इमरान खान ने कहा था कि मुझे भारत का उदाहरण देना चाहिए, देश हमारे साथ-साथ आजाद हुआ और अब इसकी विदेश नीति को देखे, ये एक स्वतंत्र और निज केंद्रित विदेश नीति का अनुसरण करता है। भारत अपने फैसले पर कायम रहा और कहा कि वो रूस से तेल खरीदेंगे। इतना ही नहीं, यूक्रेन में चल रहे सैन्य संघर्ष के बीच पश्चिम के दबाव के बावजूद अपने राष्ट्रीय हितों के अनुरूप नई दिल्ली द्वारा रूसी तेल की खरीद की तारीफ करते हुए इमरान खान ने यह कहा था कि भारत और अमेरिका क्वाड सहयोगी हैं, लेकिन भारत ने अपने नागरिकों के हित में रूस से तेल खरीदने का फैसला किया है। तो कुल मिलाकर ये भारत, भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi की जाहिर तौर पर विदेश नीति की बार-बार तारीफ हो रही है। pakistan सरकार को आईना दिखाने की कोशिश ये पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने भी की थी। भारत की तारीफ करने पर वो मजबूर हुए और अब pakistan के इस बड़े अखबार में जो लेख लिखा गया है उसमें भी भारत की न सिर्फ विदेश नीति बल्कि भारत में किस तरह से, चाहे फिर वो कृषि के क्षेत्र में काम किया गया हो, फिर चाहे वो विकास कार्य हो, फिर चाहे वो तमाम चुनौतीपूर्ण वक्त में कोरोना महामारी के दौरान भी भारत की आर्थिक स्थिति को जिस तरीके से मजबूती के साथ बनाए रखा, जिस तरीके से आर्थिक स्थिति डगमगाने नहीं दी, उसकी भी खुलकर तारीफ ये इस अखबार में की गई है। और वहीं आपको ये भी बता दें कि पाकिस्तानी जो पत्रकार हैं इरशाद भाटी, उन्होंने हाल ही में एक वीडियो शेयर किया था प्रधानमंत्री Narendra Modi का, जिसमें उन्होंने लिखा है कि जब दुश्मन मजाक उड़ाएं और आदर ना दें तो जिंदा रहने से ज्यादा अच्छा मर जाना होता है। दरअसल पीएम Modi का वो वीडियो अब pakistan में लगातार वायरल हो रहा है, जिसमें पीएम Modi ये कह रहे हैं कि भाइयों बहनों, हमने pakistan की सारी हेकड़ी निकाल दी, उसे कटोरा लेकर दुनिया भर में घूमने पर मजबूर कर दिया। ये प्रधानमंत्री का वीडियो है जो लगातार pakistan में वायरल हो रहा है, क्योंकि जिस तरीके से pakistan कटोरा लेकर कहीं ना कहीं तमाम देशों के सामने भीख मांग रहा है, जिस आर्थिक संकट से जूझ रहा है, उन सब के बीच अब pakistan में बार-बार भारत और भारत के प्रधानमंत्री जिस तरीके से दुनिया भर में भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, जिस तरीके से वो नेतृत्व भारत का कर रहे हैं, उसकी तारीफ हो रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।